जय हिंद, गणतंत्र दिवस की सभी को बधाई। नमस्कार, मैं हूं Abhay Kumar, आप देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम Bihar Samachar. Bihar Samachar में खबरें बिहार की, बातें बिहार की, देश दुनिया की तमाम खबरें जिसे आपको जानना जरूरी है। Bihar Samachar में हम खबर लेते हैं सत्ता के गलियारों से, पंचायत के गलियों से और गांवों के चौपालों से, जो आपको रखता है अपडेट। तो Bihar Samachar में शुरू करने से पहले आप सभी को, सारे देशवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और यहाँ हर चौक चौराहे पर, दिल्ली के लाल किला पर, पटना के सचिवालय में गणतंत्र दिवस के अवसर पर झंडा फहराया जा रहा है। जहाँ एक दिन पहले राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्र के नाम संदेश दिया। इसी बीच बिहार में पूरा सियासी बवाल लगा हुआ है। कभी भी बदल सकता है सरकार, कभी भी बदल सकती है सरकार और सियासी उलट फेर बिहार में हो सकता है। और जो चर्चा हो रही है, एक तरफ भाजपा, दूसरे तरफ जदयू और तीसरे तरफ आरजेडी लगातार बैठकें कर रही हैं और ये बैठकों का दौर देर रात तक जारी रहा है। जो अभी तक अपडेट निकल कर आया है, सामने जो आया है कि Nitish Kumar का वह भाषण जिसमें उन्होंने कहा था कि हम परि-, हमने परिवारवाद को बढ़ावा नहीं दिया, नीतीश का परिवारवाद पर निशाना था, तो लालू की बेटी रोहिणी ने एक्स पर ट्वीट कर दिया और लिखा कि समाज समाजवादी पुरोधा होने का करता है वही दावा है, हवाओं की तरह बदलती जिसकी विचारधारा है। तो सीधा के सीधा यह हमला जो था Nitish Kumar पर था। ताजा अपडेट क्या है इस पर भी चर्चा करेंगे और आज हम चर्चा यह करेंगे कि के के पाठक का अब कुर्सी जाने वाला है, के के पाठक की विदाई तय होने वाली है। वही शिक्षा विभाग से खबर यह आ रही है कि सरकारी स्कूलों का पाठ्यक्रम में की त्रुटियों को सुधार किया जाएगा। क्या आप विश्वास कर सकते हैं, कक्षा एक से बारहवीं तक के सरकारी विद्यालय की जो पुस्तकें हैं उसमें नौ हजार त्रुटियां हैं। नौ हजार त्रुटियों को दूर करने का काम कर दिया गया है। अब नए सत्र में पहली से बारहवीं तक के बच्चे जो पढ़ने वाले हैं किताब, वो त्रुटि विहीन होगी। और वहीं क्या जाचे जाते Nitish Kumar वार्ड सदस्यों के लिए कुछ कर कर जाएंगे या आंगनवाड़ी सेविका सहायकों के साथ क्या होने वाला है, और पूरी राजनीतिक घटनाक्रम पर हम नजर डालेंगे कि आखिर शुरुआत में ही, खबर की शुरुआत में ही मैंने बता दिया था कि आखिर यह मामला हुआ कैसे। Nitish Kumar के परिवारवाद वाली बयान के बाद, उसके बाद Nitish Kumar के और लालू जी की बेटी रोहिणी ने जो एक्स पर जो लिखा, सोशल मीडिया पर जो लिखा, उसके बाद यह मामला पूरा तूल पकड़ गया। बात यहां तक आगे बढ़ गई कि कैबिनेट की बैठक चल रही थी, पंद्रह मिनट में ही कैबिनेट की बैठक खत्म हो गई। उप मुख्यमंत्री Tejasvi yadav और Nitish Kumar दोनों दूर दूर बैठे थे, दूर दूर बैठे थे, चुप चुप बैठे हो जरूर कोई बात है। और वह बात सामने निकल कर आ गई जब Nitish Kumar Tejasvi yadav पहले बाहर निकल गए और हाथ मिलाने का इंतजार कर रहे थे, तो Nitish Kumar प्रणाम करके बाहर निकल गए। और इतना ही नहीं हुआ, एक अणे मार्ग में अपने आवास पर बैठक करने लगे। और बिहार की राजनीति में एक बार फिर से बड़ा उलटफेर हो सकता है। राजनीति की में परिवारवाद पर Nitish Kumar पर Nitish Kumar के बयान के बाद आरजेडी और जदयू की तल्खी बढ़ गई है। सीएम हाउस में मुख्यमंत्री जहां बैठक कर रहे थे, वहीं राबड़ी देवी के आवास पे तेजस्वी अपने पार्टी के नेताओं के साथ बैठक कर रहे हैं। सीएम हाउस की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इसी बीच मुख्यमंत्री के आवास की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इधर बदलते घटनाक्रम को लेकर भाजपा में भी हलचल तेज हो गई और पहली फुर्सत में, पहली सुबह गाड़ी में, पहली प्लेन से दिल्ली रवाना हो गए हैं बड़े नेता। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष विनोद तावड़े, प्रदेश प्रभारी जो है विनोद तावड़े ने के घर पर बीजेपी नेताओं की बैठक चली है। इसमें बिहार झारखंड के क्षेत्रीय संगठन महामंत्री नरगेंद्र नागेंद्र, संगठन महामंत्री भीखू भाई दलसानिया, प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी, राज्यसभा सांसद सुशील मोदी, पूर्व डिप्टी चौधरी <clears throat> deputy CM Renu Devi शामिल है। बिहार से आने वाली सभी केंद्रीय मंत्री, <clears throat> Bihar से आने वाले जितने भी केंद्रीय मंत्री हैं उन्हें दिल्ली बुला लिया गया है। यह सारा का सारा घटनाक्रम गणतंत्र दिवस के एक दिन पहले की है। और इधर जो मिनट दर मिनट खबर निकल कर आ रही है, लोग उस पर रखे हुए हैं। बीजेपी का लालू परिवार पर तंज जहां चल रहा था, माने बहुत सारे घटनाक्रम दो घंटा के अंदर, हालांकि देर रात तक बैठक होती रही, पल पल के अपडेट लोग लेते रहे। तो कुछ अपडेट मैं आपके लिए लेकर आया हूं। और इधर आर आरजेडी प्रवक्ता बोले, सरकार भरोसे के साथ काम कर रही है। ये शक्ति सिंह का बयान आया था। उससे पहले मंत्री विजय चौधरी बोले थे सरकार में सब कुछ ठीक ठाक है। और उससे पहले दिल्ली में केसी त्यागी ने कहा था कि इंडी गठबंधन में पर में कोई आंच नहीं है। वहीं आरजेडी के मैंने देर रात साढ़े सात बजे के मैं बात बता रहा हूं, आरजेडी के सीनियर लीडर शिवानंद बोले कि नीतीश के नेतृत्व में बीजेपी को रोकेंगे।
साढ़े आठ बजे तक, साढ़े सात बजे तक यह बात चल रही थी और इसी बीच पटना के डीएम साहेब Nitish Kumar के आवास पर पहुंच जाते हैं। सियासी हलचल के बीच ही पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर एक अन्य मार्ग स्थित मुख्यमंत्री के आवास पर पहुंचते हैं और लेकिन यह क्लियर नहीं हुआ है कि यह किस लिए सीएम आवास आए हैं। और राबड़ी आवास से निकले एमएलसी ने कहा कि सरकार में कोई खटपट नहीं है। हालांकि जो आरजेडी और जदयू के देर रात तक जो उनके नेता है देर रात तक कहें कि गठबंधन ठीक ठाक है, लेकिन यह मीटिंग क्यों हो रही है इस बारे में कोई कुछ बता नहीं रहे थे। और इधर इसी बीच जो बड़ी खबर निकल कर यह आई कि ला जो बीजेपी है लालू परिवार पर तंज कसने लगा और दिल्ली में बिहार के भाजपा प्रदेश प्रभारी विनोद तावड़े के घर पर बैठक चलने लगी। बैठक में बिहार झारखंड के क्षेत्रीय संगठन महामंत्री सब थे ही। अब यह चर्चा यह तेज हो गई है कि क्या Nitish Kumar फिर से पलटी मारने वाले हैं। हालांकि इससे पहले 25 तारीख तक बोले थे, जीतन राम मांझी ने कहा था कि खेला होने वाला है और उनकी बात तो सही लगता है कि हो गई है। हालांकि Nitish Kumar के परिवारवाद पर जो निशाना साधा था उसे लालू परिवार ने बहुत गंभीरता से लिया। हालांकि एक पर अपनी टिप्पणी को रोहिणी आचार्य ने हटा लिया है, लेकिन अभी जिस तरह से बैठकों का दौर जारी है और देर रात तक जारी रही है, आज झंडोत्तोलन हो रहा है। झंडोत्तोलन के बाद कोई बहुत बड़ी खबर आ रही है। पल पल की रिपोर्ट मैं आपके चैनल पर देते रहूंगा। इसी बीच अब आपको कुछ खबरें मैं बता देता हूं कि और कौन सी खबर जो चल रही है। सबसे पहली खबर जो है कि सरकारी स्कूलों के पाठ्यक्रमों में 9000 त्रुटियों को दूर किया गया है। वहीं इंजीनियरिंग कॉलेजों में किसी एक ब्रांच में अधिकतम 240 सीट, <clears throat> सीटों की वैधता समाप्त कर दी गई है। यह बड़ी खबर है। और ठंड सीवर कोल्ड 29 तक सीवर कोल्ड डे का अलर्ट किया गया है। के के पाठक के तेवर ढीले पड़े हैं। उन्होंने सभी पत्र जारी कर कहा है कि जिलाधिकारी चाहें तो 29 तक सीवर कोल्ड डे के कारण विद्यालय बंद कर सकते हैं। और वहीं बिहार पुलिस विभाग में बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है। तेरासी, तैतालीस अपराधी और नक्सलियों पर इक्यासी लाख रुपए का इनाम घोषित किया गया है। इक्यासी लाख रुपए तैतालीस ऐसे बिहार के अपराधी जो हैं, जो विस्फोटक, हत्या, बलात्कार सहित कई मामलों में जो आरोपी हैं, उन पर इक्यासी लाख रुपए इनाम घोषित किया गया है। वहीं पुलिस विभाग ने 10 से ज़्यादा केस सोल्व करने वाले पुलिस पदाधिकारियों को सम्मानित करने का निर्णय लिया है। और वहीं तृणमूल नेता के घर 18 दिन बाद फिर छापा पड़ा है, ताला तोड़ पुलिस घुसी है। और बहुत बड़ी खबर यह आ रही है कि अब तक ठंड से दो बच्चों की मौत हो गई है। दो बच्चों की सीवियर कोल्ड के कारण मौत हो गई है मुजफ्फरपुर में, और जिसे लेकर के के पाठक पर के के पाठक पर मुकदमा भी मुजफ्फरपुर में दर्ज किया गया है। और वहीं डीजीपी बनकर हरियाणा के आईजी से बिहार के युवा ने डी ठगे हैं नब्बे हजार रुपये, फर्जी सोशल मीडिया अकाउंट बनाकर किया अनुरोध, किया फ्रॉड, खगड़िया के दो अपराधी। और हरियाणा के डीजीपी से नब्बे हजार रुपये ठग लिए हैं। यह बिहार की यह खबर हमें बताने में भी गजब। और बहुत बड़ी खबर यह अब आ रही है कि क्या वार्ड सदस्यों को लेकर Nitish Kumar कुछ अच्छा कर कर जाने वाले हैं। तो अभी बहुत सारे वार्ड सदस्यों ने जो शिकायत किया था कि उन्हें वार्ड अनुरक्षण और रक्षक की राशि नहीं मिली है, दो सालों से वह राशि नहीं मिली है, जो होता है छियानवे हजार रुपया, वह छियानवे हजार रुपया देने के लिए इस कैबिनेट प्रस्ताव रखने वाले थे, लेकिन यह कैबिनेट ही पंद्रह मिनट तक ही चली। लेकिन जो अंदरूनी सूत्रों से जो पता चल रहा है कि जल्द ही आखिर मुख्यमंत्री तो Nitish Kumar ही रहेंगे, सरकार किसी की भी बने, जल्द ही वार्ड सदस्यों के लिए और यह खुशखबरी आने वाली है कि सात निश्चय पार्ट टू योजना जो है उसको वार्डों के जिम्मे दिया जाएगा। Nitish Kumar इस, इससे भी नाखुश थे कि जो सात निश्चय पार्ट टू योजना अभी प्रगति पर नहीं थी, पकड़ नहीं रही थी, उसको गति नहीं मिल रहा था, गाँव में विकास नहीं हो रहा था, तो वार्डों को जल्द भी छियानवे हजार रुपये जो मिलने वाला है, उनका जो वार्ड अनुरक्षण और आरक्षक की राशि है जो मिलने वाला है। वही आंगनवाड़ी सेविका सहायिका के हवाले से खबर यह आ रही है कि मार्च तक उन्हें जो भी वेतन बढ़ा हुआ है उसी से मिलेगा, मार्च के बाद उनके वेतन और भत्ते में बढ़ोतरी की जा सकती है। और इधर जो ग्राम कचहरी के सचिव और ग्राम कचहरी के सचिव और न्याय मित्र हैं, उनके भी वेतन का समीक्षा कर दिया गया है, जल्द ही उसे भी लागू कर दिया जाएगा और उनके वेतन को बढ़ाया जाएगा। और इधर अगर ज्ञानवापी से लेकर खबरों की बात करें तो जिला अदालत ने ज्ञानवापी को लेकर एक गाइडलाइन जारी किया है कि पक्षों को आप दीजिए जो भी है मामला चल रहा है, लेकिन यह वायरल नहीं होना चाहिए, पब्लिक में नहीं जाना चाहिए। और इधर बहुत बड़ी खबर आ रही है कि कांग्रेस को झटका पर झटका लग रहा है, जहां तृणमूल कांग्रेस इंडिया से अलग नहीं रहेंगे लेकिन हम चुनाव अकेले लड़ेंगे। वहीं पंजाब में भी सीटों पर सीटों पर विवाद हो गया है और पंजाब भी कांग्रेस को साथ लेकर चुनाव नहीं लड़ेगी, जिससे भाजपा को फायदा होने वाला है। और वहीं खबर आ रही है कटिहार से, सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश में सड़क ट्रैक पर सड़क और ट्रैक पर आगजनी की गई है। और इधर नौकरी की अगर बात करें तो नेशनल डिफेंस एकेडमी पुणे में एक सौ अंठानवे पदों पर निकाली है भर्ती, दसवीं पास को मौका दिया जाएगा। और फ्रांस के राष्ट्रपति जयपुर जयपुर के गली गलियों में शॉपिंग किया और वही हमारे गणतंत्र दिवस के मुख्य मेहमान हैं। दोस्तों, यह थी वो तमाम खबरें जिसे आपको जानना जरूरी था। इसी तरह से खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।